साथियों, ये सही कह रहे हैं कि इन्हें चार काम आते हैं। अब मैं जरा वर्णन कर रहा हूं, उन्हीं की बात को मैं बताता हूं। वो चार काम की बातें करते हो, चार काम क्या है, उनके दिल दिमाग में क्या पड़ा है, उनका भूतकाल इन बातों का गवाह है, वो क्या है। पहला काम, ये जो भी करेंगे वो एक परिवार के हित के लिए करेंगे। दूसरा काम, ये जो भी करेंगे उसमें भ्रष्टाचार होगा ही होगा। तीसरा काम, ये तुष्टीकरण की राजनीति करेंगे। देश को टुकड़ों में बांटने के षड्यंत्रों को वे अपनी वोट बैंक के कारण ये खेल खेलते रहे हैं, खेल खेलते रहेंगे। ये योजनाओं में भेदभाव करेंगे, सिर्फ अपनी वोट बैंक संभालेंगे। चौथा काम, बरसों तक ये परियोजनाओं को लटका कर रखेंगे ताकि लंबे अरसे तक उसमें से ये दोहन करके अपना जेब भर सके। आज इनके इन चार कामों का पूरा कच्चा चिट्ठा मैं आपके लेकर के आपके पास आया हूं। भाइयों बहनों, मैं यहां किसी की आलोचना करने के लिए नहीं बोल रहा हूं। Uttarakhand की धरती से मेरा एक विशेष नाता रहा है, आप लोगों से मेरा विशेष नाता रहा है। और आज नहीं, मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तब भी, गुजरात के मुख्यमंत्री के पहले संगठन का काम करता था तब भी, और उसके पहले भी मेरी एक जिंदगी थी। मैं आपके बीच में रहा हूं, आप मुझे अच्छी तरह जानते हैं, मैं आपको जानता हूं, आपके दुख दर्द को जानता हूं, अपने सपनों को जानता हूं। और जब आपका कोई यहां बैठा है तो आपके लिए जिएगा कि नहीं जिएगा, आपके लिए काम करेगा कि नहीं करेगा। लेकिन बीच में रोड़े अटकाने वाले लोग बैठ गए तो मैं कितना ही चाहूं, कितना ही करना हो, मैं कर पाऊंगा क्या? गलती मत करना मेरे भाइयों बहनों, Uttarakhand के युवाओं के लिए, Uttarakhand के उज्जवल भविष्य के लिए, Uttarakhand के गांव गरीब के लिए किसी भी हालत में गलती नहीं करना।
भाइयों और बहनों, जब दिल्ली में इनकी सरकार थी, Congress के नेता, यूपीए के नेता दिल्ली सरकार में बैठे थे और आप ही के Uttarakhand के एक नेता, उस जमाने में तो बड़े रसूखदार नेता यहां मंत्री थे, 2000 से 2014 के दौरान Uttarakhand में सड़कें बनाने के लिए, याद रखिए आपके साथ क्या हुआ है, और उसी के तजे तराजू पे तोलिए। जब उनकी सरकार थी और आपके Uttarakhand के एक नेता उस सरकार में यहां मंत्री बैठे थे, परिवार की सेवा में लगे थे, उस समय सड़कें बनाने के लिए इन्होंने केवल केवल 2800 करोड़ रुपए दिए, यानी मुसीबत से ढाई तीन हजार करोड़। 2014 में आपने हमें आशीर्वाद दिया। उन्होंने सात साल में क्या किया था वो मैंने बताया। हमने इन सात सालों में Uttarakhand में सड़कों और हाईवेज के लिए करीब करीब तैंतीस हजार करोड़ से भी ज्यादा रुपए दिए हैं। अब आप मुझे बताइए, उनके टाइम में सात साल में अट्ठासी अट्ठाईस सौ करोड़, तीन हजार से भी कम, और हमारे सात साल में तैंतीस हजार करोड़ रोड बनाने के लिए। आप मुझे बताइए, आपका भला हम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? यानी दस गुने से भी ज्यादा। एक और बात आप लोग जरा नोट कर लीजिए, यूपीए की दस साल की सरकार के समय प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत अड़तीस सौ किलोमीटर ग्रामीण सड़कें बनी थी। और मैं तो Uttarakhand में रहा हूं, वहां सड़क होना मतलब जिंदगी आसान होने का मतलब होता है। उन्होंने क्या किया था मैंने अभी आपको बताया, जबकि हमने 2014 के बाद सिर्फ सात सालों में तेरह तेरह हजार पांच सौ किलोमीटर सड़कें बनाई, साढ़े तेरह हजार किलोमीटर। साथियों, जिस चार धाम रोड प्रोजेक्ट की याद इन्हें आ, आ रही है, उसके साथ इन्होंने क्या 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 किया ये भी मैं आपको बताता हूं।
आज जब डबल इंजन सरकार चार धाम रोड प्रोजेक्ट के लिए बारह हजार करोड़ रुपए दे चुकी है, नब्बे प्रतिशत काम भी पूरा कर चुकी है, उन्हें अब पहली बार चार धाम का नाम याद आ रहा है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन, पहाड़ में रहने वाले लोगों के लिए रेल एक बहुत बड़ी घटना होती है। रेल देखना भी उनके नसीब नहीं होता है। उसके सामने हम ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन के साथ उन्होंने क्या किया था ये हम भूल नहीं सकते हैं। अगर Uttarakhand को वो समझते, Uttarakhand की भावनाओं को समझते, Uttarakhand के लोगों की जिंदगी समझते, तो ऐसी पाप, ऐसी गलती नहीं करते। मैं इसलिए अच्छा कर पा रहा हूं क्योंकि मैं आपके बीच से निकला हूं, आपके बीच में रहा हूं। 2011 से 2014 तक जब हमारी सरकार आई थी, उसके पहले उन्होंने इस महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट के लिए, रेलवे के इतने महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट के लिए कितना रुपया खर्च किया? सिर्फ चार करोड़ रुपये, सिर्फ चार करोड़ रुपये। अब इन पर सैकड़ों करोड़ रुपये हमारी सरकार खर्च कर रही है। साथियों, ये हिसाब किताब बहुत लंबा है। मैंने तो आपको केवल एक दो ही उदाहरण दिए हैं। ऐसे काम करने वालों को आप, जिन्होंने आपके साथ इतना अन्याय किया, आपकी मूलभूत सुविधाओं के प्रति अनादर किया, क्या ऐसे लोगों को आप Uttarakhand की जिम्मेदारी दे सकते हैं क्या? ऐसे हाथों में मेरे Uttarakhand के युवाओं का, आप अपने बच्चों का भविष्य क्या आप उनको सौंप सकते हैं? जब आप वोट देने जाएं तो हमारी सरकार ने क्या किया है, दिल्ली में रहता हूं लेकिन मेरे दिल में Uttarakhand की कितनी बड़ी जगह है, इन बातों को याद रख करके वोट करने के लिए जाइए, ये मेरा विशेष आग्रह है।